हेलो एंड वेलकम. आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक cell organelle की जिसे हम Lysosome के नाम से जानते हैं। इसके अलावा इन्हें हम suicidal bags भी कहते हैं। तो इन्हें ये नाम देने के पीछे क्या रीज़न है, इसके अलावा इसका स्ट्रक्चर, Function और टाइप्स को डिटेल में समझेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं एक डेफिनेशन की जिसे हम Lysosome कहते हैं। तो Lysosome है एक spherical shape vesicle, या इन्हें हम sacs भी कह सकते हैं, जो कि भरे रहते हैं hydrolytic enzyme से। और इन hydrolytic enzyme में ये कैपेबिलिटी होती है कि ये almost every type of biological macromolecule, इसके अलावा सेल के खुद के ऑर्गेनेल और कभी-कभी ज़रूरत पड़ने पर सेल को भी डाइजेस्ट करके रेसिड्यूज में बना सकती है। तो ये Lysosome एक तरह के डाइजेस्टिव बैग है जो कि सेल के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। अब इनका स्ट्रक्चर और Function समझने से पहले थोड़ी हिस्ट्री की बात कर लेते हैं।
तो Lysosome को सबसे पहले देखा था एक बेल्जियन बायोलॉजिस्ट जिनका नाम था क्रिश्चियन डी जुवे। उन्होंने इसे लिवर सेल में डिस्कवर किया था। बाद में उन्हें इसके लिए नोबेल प्राइज़ भी मिला था। Lysosome को हम digestive body of the cell भी कहते हैं। उसे कहने का ये रीज़न है कि ग्रीक वर्ड जो होता है उसमें लाइसो का मतलब होता है डाइजेस्टिव और सोमा का मतलब होता है बॉडी। तो इस तरह से ये digestive body इनको कहा जाता है क्योंकि लाइसो और सोमा ग्रीक वर्ड से निकले हैं। अब ये कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? तो Lysosome मिलते हैं एनिमल सेल्स में, रेयरली ये प्लांट सेल में मिलते हैं। कभी-कभी वैक्यूल्स जो होती हैं वो एज ए Lysosome काम करने लगती हैं। इसके अलावा कुछ एक्सेप्शंस हैं जो एनिमल सेल में जिसमें Lysosome नहीं मिलते, जैसे फंजाई की अगर बात करें तो ईस्ट और न्यूरोस्पोरा में आपको Lysosome नहीं दिखाई देंगे। इसके अलावा प्रोटिस्ट देखें तो यूग्लीना में भी Lysosome नहीं मिलते। मैच्योर मैमेलियन आरबीसी जिसका एग्जाम्पल हम सभी ऑर्गेनेल में बात करते आए हैं, तो यहाँ पर भी Lysosome नहीं पाए जाते। तो कुछ एक्सेप्शंस के साथ Lysosome हर एनिमल सेल में आपको दिखाई देंगे। प्लांट सेल में कुछ वैक्यूल्स Lysosome की तरह काम करती है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे शेप, साइज और नंबर की। शेप, साइज और नंबर की बात करें तो शेप ज़्यादातर स्फेरिकल होती है, लेकिन इनका साइज़ वेरी करता रहता है सेल टू सेल। तो ये साइज़ में 0.1 से 1.2 माइक्रोमीटर तक हो सकते हैं। तो जिन सेल्स में डाइजेशन का प्रोसेस ज़्यादा होता है वहाँ ये साइज़ में थोड़े बड़े आपको दिखाई देंगे। तो जो एवरेज साइज़ है वो 0.6 माइक्रोमीटर तक होता है Lysosome का। वहीं अगर नंबर की बात करें तो अगेन वेरी करता है सेल टू सेल। जिन सेल्स में डाइजेशन ज़्यादा होता है वहाँ पर इनका नंबर भी ज़्यादा होता है। जैसे कि हमारे जो डब्ल्यूबीसी है, फैगोसाइट्स है, या एक सेल होती है ऑस्टियोक्लास्ट जो बोन के रीअब्सॉर्प्शन का काम करती हैं। तो इन सेल्स में Lysosome का जो नंबर होता है वो मैक्सिमम मिलता है। तो यहाँ पर शेप, साइज और नंबर की बात हो।
अब बात करते हैं कि Lysosome बनते कैसे हैं। तो Lysosome Golgi body से बनते हैं। ये जब हमने Golgi body पढ़ा था तब भी डिस्कस किया था कि Golgi body की यहाँ से जो वेसाइकल सिक्रीट होती हैं उनमें जो एंजाइम भर जाता है hydrolytic enzyme, वो फिर Lysosome की तरह एक्ट करने लगती हैं। तो बनती तो ये Golgi body से सिक्रीट आउट होके हैं वेसाइकल्स की फॉर्म में, लेकिन इनके अंदर जो एंजाइम होता है वो कहाँ बनता है? तो वो बनता है rough endoplasmic reticulum में। तो यहाँ पर जो hydrolytic enzyme होता है वो वेसाइकल्स की फॉर्म में यहाँ से सिक्रीट आउट होता है रफ ईआर से, और वो फिर जाकर यहाँ पर Golgi body की मेम्ब्रेन से फ्यूज़ हो जाती हैं। यहाँ पर अगेन उनकी प्रोसेसिंग के बाद ये फिर से वेसाइकल्स की फॉर्म में पैक कर दी जाती हैं और ये बनती हैं Golgi body से पिंच ऑफ होके। तो एंजाइम आ रहा है रफ ईआर से, मतलब rough endoplasmic reticulum से, लेकिन बन कहाँ से रहे हैं? ये Golgi body से वेसाइकल्स पिंच ऑफ होकर बनती है। तो इस तरह से Lysosome बनते हैं सेल्स में। तो इसके बाद समझ लेते हैं Lysosome के स्ट्रक्चर को। तो Lysosome के स्ट्रक्चर में सिर्फ आपको दो कंपोनेंट्स देखने को मिलेंगे। बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर होता है। एक होती है इसमें सिंगल मेम्ब्रेन, जो कि लिपिड और प्रोटीन की जैसे सभी मेम्ब्रेन्स मिलके बनी होती है। तो यहाँ पर एक मेम्ब्रेनल स्ट्रक्चर है, सिर्फ आपको सिंगल मेम्ब्रेन दिखाई देगी, जबकि अदर ऑर्गेनेल्स जो हम देखते हैं जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, Golgi body, उनमें हमें डबल मेम्ब्रेन दिखाई देती है, लेकिन यहाँ पर Lysosome में सिर्फ एक मेम्ब्रेन होती है। उसके अलावा इसके अंदर जो मेम्ब्रेन में भरा रहता है वो है Matrix, या जिसे आप फ्लूइड कह सकते हो। ये Matrix जो होता है इसमें कई तरह के हाइड्रोलेजेस एंजाइम भरे रहते हैं जिनकी pH होती है 4.6 टू 5। तो ये जो एंजाइम भरे होते हैं ये इसी pH पर एक्टिव होते हैं। तो यहाँ पर ये बात ध्यान देने वाली है कि इतने कम एसिडिक एंजाइम में जो ये एंजाइमेटिक एक्टिविटी होती है Lysosome के अंदर, उससे इसकी मेम्ब्रेन कैसे प्रोटेक्टेड रहती है। तो यहाँ पर आपको ये बात याद रखनी है कि इसकी जो प्रोटीन्स होती हैं, लिपिड प्रोटीन से मिली मेम्ब्रेन है, लेकिन इसमें जो प्रेजेंट प्रोटीन होती है वो हाईली ग्लाइकोसाइलेटेड होती हैं, जिसमें कि जो कार्बोहाइड्रेट की चेन होती है वो एक प्रोटेक्टिव लाइनिंग बनाती है और इस मेम्ब्रेन को शील्ड करती है अंदर के भरे एंजाइम से। तो Matrix में है 4.6 से 5 तक की pH. इससे क्या हो सकता है, मेम्ब्रेन भी इसकी डाइजेस्ट हो सकती है या मेम्ब्रेन भी इसकी डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो इस मेम्ब्रेन को प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पर प्रोटीन होते हैं जो कि हाईली ग्लाइकोसाइलेटेड होते हैं और इनकी ही कार्बोहाइड्रेट की जो चेन होती है वो एक प्रोटेक्टिव लाइनिंग के थ्रू इस मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है।
तो यहाँ नीचे डायग्राम में आपको Lysosome का स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, जिसमें कि एक सिंगल मेम्ब्रेन है इस पे और यहाँ पर आपको कुछ इसमें एम्बेडेड ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन दिख रही होंगी। ये वही ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन है जो इसको प्रोटेक्ट करती है अंदर के एंजाइमेटिक एक्टिविटी से।
अंदर की तरफ भरे रहते हैं इसमें मैट्रिक्स में hydrolytic enzyme, जिन्हें हम एसिड हाइड्रोलिसिस के नाम से भी जानते हैं। तो इसका स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल है, बस मेम्ब्रेन और मैट्रिक्स है। आपको ध्यान रखना है कि pH कितनी होती है और ये ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन्स का क्या काम होता है।
तो अब बात करते हैं ये कैसे Function करता है, मतलब Lysosome कैसे हर चीज़ को डाइजेस्ट कर लेता है। तो अभी हम बात कर रहे थे कि pH होती है इसकी 4.6 से 5, तो ये एसिडिक pH है जिसमें कि बहुत सारे acid hydrolases enzyme present रहते हैं और वो किसी भी पैथोजन को या फिर कार्बोहाइड्रेट को, प्रोटीन को, सभी को ब्रेक डाउन कर सकते हैं। इवन जब ज़रूरत पड़ती है तो सेल को भी ये डाइजेस्ट कर लेते हैं। सेल के ऑर्गेनेल्स भी जब एजड हो जाते हैं या फिर कहने लगते हैं कि वो डिग्रेड होने लगते हैं या ओल्ड हो जाते हैं तो उनको भी ये डाइजेस्ट कर लेते हैं Lysosome जो प्रेजेंट होते हैं। अब ये pH कैसे मेंटेन रहती है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि साइटोसोल की जो pH होती है वो 7 के आसपास होती है, तो यहाँ पर इसमें कैसे ये pH मेंटेन रहती है 4.6 टू 5।
तो Lysosome की मेम्ब्रेन में प्रेजेंट प्रोटॉन पंप जो होता है वो इसकी pH को मेंटेन रखने का काम करता है। तो प्रोटॉन पंप में प्रोटॉन्स का इधर उधर ट्रांसफ़र होता है और इससे इसकी जो pH होती है अंदर की वो मेंटेन रखी जाती है, जो कि होती है एसिडिक 4.6 से 5 तक। तो अब हमने समझा कि Lysosome का क्या स्ट्रक्चर होता है, कहाँ से बनते हैं Lysosome और वो कैसे Function करते हैं। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से एंजाइम प्रेजेंट होते हैं Lysosome में। तो Lysosome में अराउंड 50 enzymes जो कि acid hydrolases के नाम से जाने जाते हैं प्रेजेंट होते हैं। इनमें कौन-कौन से एंजाइम आते हैं? फॉस्फेटेजेस जो फॉस्फेट ग्रुप को तोड़ने का काम करते हैं, न्यूक्लिएजेस जो डीएनएज और आरएनएज बनते हैं, मतलब डीएनए और आरएनए पे काम करते हैं, प्रोटीएजेस जो प्रोटीन को तोड़ने का काम करते हैं, पॉलीसैकेराइडेजेस या जिन्हें हम ग्लाइकोसाइडेजेस भी कहते हैं क्योंकि कार्बोहाइड्रेट में कौन सा बॉन्ड होता है, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड होता है। नेक्स्ट है लाइपेजेस जो लिपिड पर काम करते हैं। लास्ट है सल्फेटेजेस जो कि सल्फेट बॉन्ड को तोड़ने का काम करता है। तो यहाँ पर total number of enzyme around 50 होते हैं और कैटेगरी में अगर डिवाइड करें तो फॉस्फेटेजेस, न्यूक्लिएजेस, प्रोटीएजेस, पॉलीसैकेराइडेजेस और लाइपेजेस, सल्फेटेजेस, तो ये एंजाइम प्रेजेंट होते हैं Lysosome में। इसके बाद हम बात करेंगे types of lysosome की।
तो हम जब भी types of lysosome देखते हैं एक टर्म आता है पॉलीमॉर्फिज्म। पॉलीमॉर्फिज्म से क्या मतलब है? पॉली का मतलब होता है कई या मैनी, और मॉर्फिज्म जिसमें मॉर्फोलॉजी कई हो। तो यहाँ पर Lysosome जो सेल के अंदर प्रेजेंट रहता है वो कई फॉर्म्स में प्रेजेंट रहता है, इसीलिए हम कहते हैं कि Lysosome जो होते हैं वो पॉलीमॉर्फिज्म दिखाते हैं, मतलब एक ही सेल के अंदर उसकी कई फॉर्म्स प्रेजेंट हो सकती हैं या वो कई फॉर्म्स में अवेलेबल हो सकता है एट अ टाइम।
तो यहाँ पर हम देखते हैं कि types of lysosome में फोर टाइप्स होते हैं lysosome के, जिसमें कि सबसे पहले हम देखते हैं primary lysosome, उसके बाद secondary lysosome, थर्ड है residual body और फोर्थ है autophagic vacuoles. इनको हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं primary lysosome की। तो primary lysosome क्या होते हैं? primary lysosome है न्यूली फॉर्म्ड वेसाइकिल्स जो कि अभी-अभी गोल्जी कॉम्प्लेक्स से पिंच ऑफ होके बनी है। इन वेसाइकिल्स ने या इन lysosome ने अभी तक किसी भी पार्टिकल को डाइजेस्ट नहीं किया है। तो जब ये पार्टिकल्स को डाइजेस्ट कर लेती हैं तब ये फुल्ली फंक्शनल बन जाती हैं। अब secondary lysosome क्या होते हैं? ये कहलाते हैं डाइजेस्टिव वैक्यूल्स और secondary वेसाइकल्स बनते हैं जब कोई फॉरेन पार्टिकल्स को primary lysosome अटैक करते हैं तो ये उसके अटैक के बाद बन जाते हैं secondary lysosome, क्योंकि इनके एंजाइम फुली फंक्शनल हो जाते हैं। तो जैसे ही ये किसी फॉरेन पार्टिकल को अटैक करती है primary lysosome, इसके एंजाइम एक्टिव हो जाते हैं और ये बन जाते हैं secondary lysosome. तो यहाँ पर एक डायग्राम मैंने ड्रॉ किया है जिसमें आपको दिख रहा होगा कि ये है plasma membrane और यहाँ पर एक फॉरेन पार्टिकल है जो सेल के कांटेक्ट में आया है। अब जैसे ही ये plasma membrane के कांटेक्ट में आता है कोई फॉरेन पार्टिकल, हमने एंडोसाइटोसिस में भी इसे समझा था कि एक वेसाइकिल फॉर्म होने लगती है, तो ये इसको ट्रैप करने लगती है और धीरे-धीरे स्टेप बाय स्टेप एक वेसाइकिल फॉर्म हो जाती है। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट आपको सेल दिख रही है, इसमें क्या होता है कि जैसे ही ये वेसाइकिल सेल के अंदर एंटर होती है, इसको हम क्या कहने लगते हैं, फैगोसोम। वही वेसाइकिल है लेकिन इसका नाम सेल के अंदर चेंज हो जाता है, इसको हम फैगोसोम बुलाने लगते हैं। अब इधर दूसरी तरफ आपको क्या दिख रहा है, एक गोल्जी कॉम्प्लेक्स है जिससे कि lysosome सिक्रीट आउट हो रहे हैं। तो ये क्या हो गए, primary lysosome. जैसा हमने पढ़ा कि अभी गोल्जी कॉम्प्लेक्स से जो न्यूली फॉर्म्ड होती है वेसाइकिल, उन्हें हम primary lysosome कहते हैं। तो ये primary lysosome फिर इस फैगोसोम के साथ जब कांटेक्ट में आते हैं और ये दोनों मिलकर एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, तो इसको हम कहते हैं फैगोलाइसोसोम। अब ये फैगोलाइसोसोम में जो प्रेजेंट एंजाइम है वो लाइसोसोमल एंजाइम, वो इस पर अटैक करेंगे और इसको फिर डिग्रेड कर देंगे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ये जो फॉरेन पार्टिकल था ये डिग्रेड होता है। अब उसके बाद ये एक्सोसाइटोसिस के थ्रू ये जो residual bodies हैं इनको बाहर भी छोड़ा जा सकता है।
तो जो नेक्स्ट टाइप है lysosome का वो यही है residual bodies. तो residual bodies जैसा हमने समझा कि डिग्रेड होने के बाद जो लेफ्ट ओवर बचता है या जो इनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल बचता है वो residual bodies होती हैं, मतलब थर्ड टाइप ऑफ lysosome होता है। तो जितना भी इनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल बचता है lysosome के अंदर, फिर lysosome की उस फॉर्म को हम residual body के नाम से जानते हैं।
तो नेक्स्ट जो टाइप है lysosome का, उसको हम ऑटोफेजिक वैक्यूल या autophagic lysosome के नाम से भी जानते हैं। ऑटो वर्ड ऐड हो रहा है तो मतलब अपना खुद के cell organelle है, मतलब सेल के जो ऑर्गेनेल है उनको डाइजेस्ट करने के लिए जो lysosome होते हैं उनको हम ऑटोफेजिक lysosome के नाम से जानते हैं।
अब यहाँ पर आपको डायग्राम में एक ऑटोफेजिक पाथवे दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आप सबसे नीचे देखो तो आपको कुछ माइटोकॉन्ड्रिया दिखाई दे रहे हैं। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया वो है जो डिग्रेड होने हैं, मतलब या तो इनका एज हो चुका है या फिर इसमें कुछ खराबी है तो इनको सेल को डिग्रेड करना है। तो जब ये सेल को डिग्रेड करना होता है तो इसके चारों तरफ एक वेसाइकिल फॉर्म होने लगती है। अब ये वेसाइकिल कैसे बनती है? ये बनती है with the help of endoplasmic reticulum. अब ये वेसाइकिल की फॉर्म में जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसके साथ आके एक Lysosome अटैच हो जाता है। तो ये Lysosome आप देख सकते हो कि Golgi body से निकला है और आकर इस वेसाइकिल के साथ जुड़ गया है। अब जैसे ही ये Lysosome अटैच होता है ये इसको डिग्रेड करना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ये है residual bodies जो कि डिग्रेड होने के बाद बनी है। जैसा हमने पहले भी देखा कि बनती है residual bodies और फिर वो एक्सोसाइटोसिस के थ्रू बाहर निकाल दी जाती हैं। कभी-कभी सेल में क्या होता है कि ये residual bodies एक्सोसाइटोसिस के थ्रू बाहर न निकल के एक टाइप के ग्रेन्यूल बना लेते हैं जिन्हें हम लाइपोफुक्सिन पिगमेंट ग्रेन्यूल कहते हैं। तो ये ग्रेन्यूल क्या होते हैं, ये इकट्ठे होते रहते हैं सेल में, cell organelle के डिग्रेड होने के बाद। तो जो सेल काफ़ी लंबी टाइम तक सर्वाइव करती हैं, जैसे न्यूरॉन्स वगैरह हैं, तो उनमें ये लाइपोफुक्सिन पिगमेंट ग्रेन्यूल बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं। तो अगर ये सेल में बहुत ज़्यादा प्रेजेंट है तो इसका मतलब है कि सेल काफ़ी पुरानी है। तो इस तरह से ये autophagic vacuole काम करती हैं ये खुद के cell organelle को डाइजेस्ट करने में। तो हमने ये चार टाइप देखे Lysosome के। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है जब types of lysosome को डिस्कस करते हैं कि ये Lysosome का नेचर ऑटोफेजिक है या हीट्रोफेजिक है। तो हीट्रोफेजिक नेचर वो होता है जब सेल के अंदर कोई फॉरेन पार्टिकल आता है और उसका डाइजेशन होता है। तो ये जो secondary lysosome होते हैं ये हीट्रोफेजिक नेचर के होते हैं और ऑटोफेजिक मतलब सेल्फ सेल के ऑर्गेनेल्स का डाइजेशन हो रहा है। तो यहाँ पर autophagic vacuoles autophagic nature की है और secondary lysosome जो होते हैं वो हेट्रोफेजिक नेचर के होते हैं। तो ये भी एक टाइप है Lysosome का। तो जब वीडियो शुरू हुई थी तब मैंने आपसे कहा था कि Lysosome को हम suicidal bags भी कहते हैं। तो यहाँ पर suicidal bags कहने का यही रीज़न है कि जब ज़रूरत पड़ती है तो ये Lysosome पूरी की पूरी सेल को ही डाइजेस्ट कर देते हैं। तो एक तरह से ये ऐसे बैग हैं जो सेल के सारे ऑर्गेनेल को डाइजेस्ट करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, उसके अलावा ज़रूरत पड़ने पर सेल को भी डाइजेस्ट कर सकते हैं। तो अब हम नेक्स्ट इसके फंक्शंस को समझ लेते हैं। तो ज़्यादातर फंक्शंस हम डिस्कस कर चुके हैं क्योंकि हमने जो पाथवे देखे थे उसमें इसके फंक्शंस ही इन्वॉल्व हो रहे थे। तो सबसे पहले suicidal bags हमने अभी डिस्कस किया, उसके बाद repair ऑफ plasma membrane. तो plasma membrane की repair में भी Lysosome एक Function प्ले करते हैं। जब plasma membrane डैमेज हो जाती है तो उसमें कैल्शियम का इन्फ्लक्स बहुत बढ़ जाता है और ये एक्सोसाइटोसिस के थ्रू जाकर plasma membrane पर अटैच हो जाते हैं और इसको repair करने का भी काम करते हैं। ये एक डिटेल प्रोसेस है जिसको कभी हम और वीडियो में समझेंगे।
नेक्स्ट है autophagic vacuole जो हमने पीछे डिस्कस की। उसके बाद डाइजेशन ऑफ फॉरेन पार्टिकल्स जो हमने पाथवे में डिस्कस किया था।
तो नेक्स्ट Function जो है Lysosome का वो है बोन रिसॉर्प्शन का। तो ये बोन रिसॉर्प्शन कहाँ होता है? ऑस्टियोक्लास्ट सेल का। तो इन ऑस्टियोक्लास्ट सेल की हमने बात की थी जब हम शेप साइज नंबर को देख रहे थे वीडियो में, तब मैंने बोला था कि जिन सेल में डाइजेशन प्रोसेस ज़्यादा होता है वहाँ Lysosome का नंबर ज़्यादा होता है। तो ऑस्टियोक्लास्ट एक ऐसी सेल है जहाँ पर Lysosome बहुत ज़्यादा नंबर्स में होते हैं। तो ये जो ऑस्टियोक्लास्ट सेल होती हैं ये बोन के टिश्यू होते हैं उनको ब्रेक डाउन करने के काम आती है और जैसे मिनरल कैल्शियम वगैरह जो निकलता है इससे उसको ब्लड में रिलीज़ कर देती है। तो ये होता है जब बॉडी में कैल्शियम की कमी होने लगती है या फिर जब एज बढ़ जाती है, तो इसीलिए डॉक्टर्स आपको कैल्शियम के सप्लीमेंट देने लगते हैं जिससे कि कैल्शियम की कमी पूरी हो सके और बोन से रीसॉर्प्शन होकर कैल्शियम ना निकले। इसके अलावा जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी जो बोन्स होती हैं वो कार्टिलेज की बनी होती है। तो जब इन बोन्स का जब बच्चे बड़े होने लगते हैं तो ऑसिफिकेशन शुरू होता है और ये कार्टिलेज जो होता है ये बोन से रिमूव कर दिया जाता है। तो जब रिमूवल होता है इस कार्टिलेज का तब भी डाइजेस्ट करने का काम जो कार्टिलेज को होता है वो इन्हीं ऑस्टियोक्लास्ट सेल का होता है। तो ये हो गया बोन रिसॉर्प्शन। इसके बाद है microbial किलिंग। तो वही है कि पैथोजन है, फॉरेन पार्टिकल है, आकर सेल पर कांटेक्ट करते हैं, जैसे ही सेल के अंदर आते हैं तो Lysosome के अटैक से इन माइक्रोब्स को किल कर दिया जाता है।
तो नेक्स्ट Function है antigen presentation. तो ब्लड सेल्स में प्रेजेंट कुछ ल्यूकोसाइट होती हैं जो ये Lysosome के साथ मिलकर antigen presentation का काम भी करती हैं।
तो ये थे कुछ Function Lysosome के। ज़्यादातर फंक्शंस वही है कि आपको फॉरेन पार्टिकल्स है या सेल के डाइजेशन के काम आती है। कुछ फंक्शंस है जो आपको याद रखने हैं, जैसे कि repair ऑफ plasma membrane है, उसके बाद ये ऑस्टियोक्लास्ट का है और ये थर्ड antigen presentation. तो यहाँ पर हमने Lysosome का फंक्शंस को फिनिश कर लिया। तो इस वीडियो में हमने क्या देखा?
तो हमने वीडियो में क्या देखा? हमने देखा कि ये Lysosome एक digestive body है जो कि डिस्कवर्ड किए गए थे क्रिश्चियन डी ड्यूवे के द्वारा। इनके शेप, साइज और नंबर की हमने बात की तो शेप, साइज और नंबर सब कुछ वेरी करता है सेल टू सेल। जो सेल ज़्यादा डाइजेशन प्रोसेस करती हैं उनमें ये नंबर ज़्यादा होता है। फिर हमने देखा था कि कैसे बनती है, बनती है गोल्जी अपरेटस से और इनमें जो एंजाइम होता है वो आता है रफ ईआर से। उसके बाद हमने स्ट्रक्चर की बात की, एक मेम्ब्रेन होती है, दूसरा Matrix होता है। उसके बाद हमने Function देखा कि ये कैसे काम करते हैं, क्योंकि इनमें acid hydrolases enzyme होते हैं तो ये सभी को डाइजेस्ट कर सकते हैं। अराउंड 50 इसमें acid hydrolases enzyme present होते हैं। तो सभी तरह के हमने उनके नाम भी देखे थे। उसके बाद हमने टाइप्स की बात की जिसमें हमने पॉलीमॉर्फिज्म डिस्कस किया और देखे थे primary lysosome, secondary lysosome, residual body और autophagic vacuoles. ये सभी हमने डिटेल में डिस्कस किए। उसके बाद हमने दूसरा टाइप देखा जिसमें Autophagy और हीट्रोफेजी के बेस पर इनको डिवाइड किया हुआ था। लास्ट में हमने फंक्शंस भी डिस्कस किए Lysosome के, जिसमें आपने देखा कि मेन Function इनका
फॉरेन पार्टिकल्स को या cell organelle को डाइजेशन का होता है। तो आई होप आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो please do like, share and subscribe. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.